वंदे मातरम साथियों, आज के इस क्लास में राजस्थान के जलवायु पर हम बात करेंगे। राजस्थान के जलवायु से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उनकी चर्चा हम इस क्लास में करने वाले हैं। आप सभी जलवायु पढ़ के आए होंगे, ऐसा मुझे विश्वास है। अभी आप फटाफट से जुड़ जाएं सभी साथी। गुड इवनिंग, वंदे मातरम सभी मित्रों को। और अभी अपने स्टार्ट करते हैं जलवायु। राजस्थान के जलवायु से संबंधित जो क्वेश्चन है इनके हम एक एक करके चर्चा करते हैं। अब देखिए, भारतीय मौसम विभाग ने राजस्थान को कितने जलवायु प्रदेशों में बांटा है? भारतीय मौसम विभाग है ये राजस्थान को कितने जलवायु प्रदेशों में बांटता है ये हमें बताना है। तीन, चार, पांच या छह, कितने में बांटता है? सामान्य क्वेश्चन है, पर ये हमें पता होना चाहिए कि भारतीय जो मौसम विभाग है इसने कितने भागों में राजस्थान को कितने जलवायु प्रदेशों में विभक्त किया है। फटाफट से उत्तर दे देंगे। सभी साथी अपने अपने उत्तर दे रहे हैं। हाँ जी, सभी साथियों के उत्तर आ रहे हैं। और ये कितना है? तीन नंबर ऑप्शन है, यानी पांच है। क्या भारतीय मौसम विभाग ने राजस्थान को शुष्क मरुस्थलीय प्रदेश, शुष्क जलवायु प्रदेश कहते हैं, मरुस्थलीय नहीं, ये तो मरुस्थलीय तो भौतिक प्रदेश में आता है। जलवायु प्रदेश, अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश, अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश, उप आर्द्र जलवायु प्रदेश, आर्द्र जलवायु प्रदेश और अति आर्द्र जलवायु प्रदेश। ये पांच जलवायु प्रदेश है, इसमें भारतीय मौसम विभाग है ये हमें विभाजित करते हैं, ये अपने को ध्यान रख लेना है। ठीक है साथियों, इसके बाद में अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन को हम देखते हैं कि राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा किस मानसून से होती है? अरब सागर का मानसून, बंगाल की खाड़ी का मानसून, भूमध्य सागर का मानसून, पश्चिमी विक्षोभ। राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा है ये किस मानसून से होती है, ये हमें बताना है। हाँ जी, फटाफट से उत्तर सभी साथियों के आ रहे हैं, ज्यादातर साथी हैं सही उत्तर दे रहे हैं, कुछ साथियों के गलत उत्तर भी आ रहे हैं, ज्यादातर साथी हैं वो सही उत्तर दे रहे हैं। हाँ जी, अब इसमें क्या है कि राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा, सर्वाधिक वर्षा किससे होती है? बंगाल की खाड़ी के मानसून से होती है, बंगाल की खाड़ी के मानसून से होती है। और साथ में साथियों अपने को ये ध्यान रखना है कि इन दोनों को मिलाकर जब ये दोनों मिल जाते हैं तो इसे हम दक्षिणी पश्चिमी मानसून अथवा भूमध्य सागरीय मानसून कहते हैं। दक्षिणी पश्चिमी मानसून, सॉरी हिंद महासागर का मानसून कहते हैं। दक्षिणी पश्चिमी मानसून अथवा हिंद महासागर का मानसून इसको कहते हैं। कब कहते हैं? जब ये दोनों मिल जाते हैं। अगर हमारे ऑप्शन में कहीं दक्षिणी पश्चिमी मानसून या हिंद महासागर का मानसून आए तो वो हमारा उत्तर रहेगा। अलग अलग आएंगे तो बंगाल की खाड़ी और अरब सागर का मानसून रहेगा। और अपने को ये ध्यान रखना है मित्रों कि ये दोनों जुलाई से सितंबर माह के मध्य राजस्थान की कुल जुलाई से सितंबर माह, जुलाई से सितंबर तक राजस्थान की क्या है कि कुल जितनी भी बारिश होती है सितंबर तक, इसका 90% भाग है, 90% वर्षा जो है टोटल वर्षा होती है उसका इन दोनों मानसून से होता है। भूमध्य सागरीय मानसून अथवा पश्चिमी विक्षोभ एक ही है, ये शीतकाल में वर्षा करता है और कुल ये कब करता है? शीतकाल में, सर्दियों में। और शीतकाल में ये कुल जो वर्षा है उसका 10% भाग है ये भूमध्य सागरीय मानसून, या भूमध्य सागरीय मानसून को ही क्या कहते हैं? पश्चिमी विक्षोभ कहते हैं। तो ये करता है, ये अपने को ध्यान रखना है साथियों। इसके बाद में नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। हाँ जी, अगला हमारा क्या क्वेश्चन है कि राजस्थान का न्यूनतम आर्द्रता वाला स्थान है। न्यूनतम आर्द्रता वाला स्थान है माउंट आबू, सम, फलोदी, चूरू। फटाफट से बता देंगे सभी साथी कि राजस्थान में न्यूनतम आर्द्रता वाला स्थान कौन सा है। हाँ जी, राजस्थान में न्यूनतम आर्द्रता वाला स्थान कौन सा है, फटाफट से कमेंट करेंगे सभी साथी। हाँ जी, सावित्री गोदारा, सुखा सिंह, अनीता कुमारी, प्रेम कांवलिया, अनिल कुमार, अनिता कालवा, सीमा देवी, सभी साथियों के शैली गिरधर, विकास स्वामी, सहनाज, प्रताप, हर्षिता, शंकरलाल, यानी बहुत ज्यादा उत्तर आ रहे हैं। फटाफट आप सभी साथियों के उत्तर आ रहे हैं, पर अलग-अलग उत्तर आ रहे हैं। यहाँ क्या है कि हमें ध्यान रखना है कि राजस्थान का न्यूनतम आर्द्रता वाला स्थान है ये फलोदी है। फलोदी कहाँ पे है? जोधपुर में। अब देखिए इसको न्यूनतम आर्द्रता वाला कह दो या इसको दूसरे रूप में क्या कह दो, सर्वाधिक शुष्क स्थान कह दो। न्यूनतम आर्द्रता कह दो या कह दो सर्वाधिक शुष्क स्थान, एक ही बात है दोनों की। तो जिसमें आर्द्रता कम होगी वो शुष्क ज्यादा होगा। सम कहां पे है? सम है जैसलमेर में, और ये जैसलमेर में है। और एक तो क्या है कि इसके दो क्वेश्चन हमें ध्यान रखने हैं। सबसे कम वर्षा वाला स्थान है राजस्थान में, सबसे कम वर्षा वाला स्थान ये कौन सा है? ये सबसे कम वर्षा वाला स्थान है, ये सम है। दूसरा क्या है कि वनस्पति विहीन क्षेत्र है राजस्थान का। राजस्थान का वनस्पति विहीन क्षेत्र एक ही है, एकमात्र है, कौन सा? सम वाला है। तो ये सम के दो क्वेश्चन रहते हैं। माउंट आबू, माउंट आबू कहाँ है? सिरोही में है। और ये क्या है कि सर्वाधिक आर्द्रता वाला स्थान है, सर्वाधिक आर्द्रता वाला स्थान कौन सा है? माउंट आबू। ये अपने को ध्यान रखना है। और साथ में ही अपने ध्यान रखना है कि जो माउंट आबू है ये सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान भी है। राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? ये भी माउंट आबू है। इसके बाद में चूरू, चूरू क्या है? राजस्थान का सबसे गर्म, सबसे गर्म वह सबसे ठंडा जिला है। सबसे गर्म भी वही यही है, जब गर्मियों में सबसे गर्म हो जाता है और सर्दियों में क्या हो जाता है? सबसे ठंडा हो जाता है। सबसे गर्म और सबसे ठंडा जिला है वो कौन सा है? वो चूरू है हमारा। तो ये अपने को ध्यान रखना है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, अगला हमारा क्वेश्चन क्या है कि कोपेन के जलवायु का, कोपेन ने जलवायु का विस्तृत वर्गीकरण कब प्रस्तुत किया? 1900 ईस्वी में, 1918 ईस्वी में, 1921 ईस्वी में या 1936 ईस्वी में? हाँ जी, कोपेन ने अपना क्या है जलवायु का विस्तृत वर्गीकरण है ये कब प्रस्तुत किया है? फटाफट से उत्तर देंगे सभी साथी।
कब दिया है ये हम बात करते हैं इस पे, तो कब देते हैं। अब यहां देखिए, यहां अपने को ध्यान रखना है, कोपेन ने अपने जलवायु वर्गीकरण का, जलवायु वर्गीकरण का निर्माण है, ये निर्माण कब किया? इन्होंने निर्माण किया है 1900 ईस्वी में, ठीक है। 1918 ईस्वी में जलवायु वर्गीकरण को क्या किया है इन्होंने, प्रस्तुत किया है, यानी दुनिया के सामने लेके आए हैं। 1921 में इन्होंने इसमें संशोधन किया, अपने जो वर्गीकरण था इसमें क्या किया, संशोधन किया। और 1936 में इन्होंने इसका विस्तृत वर्गीकरण प्रस्तुत किया। क्या किया? विस्तृत वर्गीकरण है, ये विस्तृत वर्गीकरण प्रस्तुत है। ये कोपेन कब करते हैं? ये 1936 में करते हैं। तो हमारे क्वेश्चन का उत्तर क्या है? 1936 है। ये चार वर्ष है, कोपेन से संबंधित है। साथियों एक आपको ध्यान रखना है कि आप राजस्थान की कोई भी प्रतियोगी परीक्षा दे रहे हैं, आपके सिलेबस में जलवायु है, अगर जलवायु होगी निश्चित तौर पे होती है, क्योंकि जहां Rajasthan gk होता है, ज्योग्राफी होती है, वहां जलवायु होती है, तो कोपेन से क्वेश्चन आना बहुत ज्यादा संभावित रहता है। तो आप सभी कोपेन के वर्गीकरण को अच्छी तरह से पढ़ के जाइए, क्योंकि कोपेन का जो वर्गीकरण है ये आपको यहां से कुछ न कुछ क्वेश्चन आपके पेपर में निश्चित तौर पर मिलेगा। हाँ जी, इसके बाद में नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, राजस्थान में वर्षा की मात्रा क्रमशः बढ़ती है, यानी राजस्थान में कर, वर्षा की मात्रा क्या है, बढ़ती किस ओर है? उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर और उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर। जैसे क्या है कि आप समझने के लिए ये मान लीजिए कि ये हमारा क्या है, राजस्थान है, ठीक है। अब इसमें क्या है कि ये दिशा ऊपर वाली उत्तर है, ये दक्षिण है, ये पूर्व है, ये पश्चिम है। अब ये ऑप्शन क्या कह रहा है कि उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर क्या है, बढ़ती हुई पूछिए कि अगर हम ऐसे चले, यानी उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर चलते हैं, ऐसे चलते हैं तो बढ़ती है। ये क्या कह रहा है कि दक्षिण पूर्व से, यानी दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर, उत्तर पश्चिम की ओर, ये कह रहा है कि अगर ऐसे चलते हैं तो बढ़ती है।
ये क्या कह रहा है, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर, यानी ये कह रहा है कि इधर बढ़ते हैं तो बढ़ती है, और ये कह रहा है उत्तर पूर्व से दक्षिण पूर्व पश्चिम की ओर, उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर ऐसे चलते हैं तो बढ़ती है। यानी बढ़ती कैसे है, कैसे बढ़ती है ये हमें बताना है। तो कैसे बढ़ती है ये हम बताएं तो यहां क्या है कि अगर हम इधर से इधर की ओर चलते हैं तो वर्षा की मात्रा बढ़ती है, यानी उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर बढ़ते हैं तो वर्षा की मात्रा क्या है, बढ़ती है। और अगर ऐसे उल्टा चले, यानी ये वाला पोर्शन है, तो यहां क्या है कि कम होती है, कम होती है, यानी उल्टा हो जाएगा। इसका वर्षा से कोई वैसे लिंक नहीं है, वर्षा से लिंक इन्हीं दिशाओं का दो का रहता है। ये क्वेश्चन आता है साथियों, तो अपने को इसमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगला क्या है कि उत्तरी पश्चिमी राजस्थान में कम वर्षा होने का कारण नहीं है। अब देखिए फटाफट से आपको इसका उत्तर देना है। अरब सागर के मानसून के समांतर अरावली का होना, बंगाल की खाड़ी के मानसून के समांतर अरावली का होना, बंगाल की खाड़ी के मानसून के सामने अरावली का होना, उपयुक्त सभी। हाँ जी, फटाफट से उत्तर दे देंगे सभी साथी, क्या उत्तर रहेगा इसका, जल्दी से उत्तर देंगे। माही विश्वकर्मा, प्रताप राम, सभी साथी उत्तर दे रहे हैं। अमनप्रीत, योगेश, शैली, मीना। हाँ जी, अब देखिए यहाँ क्या है कि हमारे से पूछा क्या है, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि हमारे से क्या पूछा है कि उत्तर पश्चिमी राजस्थान में कम वर्षा होने का कारण नहीं है। अब देखिए उत्तर पश्चिमी राजस्थान में कम वर्षा होती है ये हमें पता है, तो उसके कारण भी होंगे। अब कारण क्या है और क्या नहीं है ये हमें बताना है। तो यहाँ कौन सा कारण नहीं है ये हमें बताना है। अब देखिए अरब सागर के मानसून का, जैसे क्या है कि यहाँ अपने देखें फिर एक बार कि आप ये मान लीजिए कि ये राजस्थान है समझने के लिए, और इसमें अरावली पर्वत श्रृंखला इस तरह से है, इस तरह से विस्तार है। जब बंगाल की खाड़ी का मानसून हमारे यहाँ आता है, कौन सा मानसून, बंगाल की खाड़ी का मानसून आता है, तो इस तरह से आता है, इधर से आता है। कौन सी खाड़ी का, बंगाल की खाड़ी का मानसून, खाड़ी का मानसून इधर से आता है। अरब सागर का मानसून है ये हमारे इधर से आता है, अरब सागर का मानसून।
ये किधर से आता है? ये इधर से हमारे यहां आता है, ठीक है। तो अरब सागर का मानसून है वो तो इस तरह से हमारे यहां से निकलता है। उत्तरी पश्चिमी राजस्थान की बात करें, उत्तरी पश्चिमी राजस्थान में ये वर्षा बहुत ही कम करता है और आगे हरियाणा और उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में जाके वर्षा करता है। तो कम वर्षा कम होने का कारण नहीं है। अब कारण क्या है वो हम देखते हैं कि एक तो अरब सागर के मानसून का अरावली के समांतर होना, अरावली ये अरब सागर का मानसून ही है, ये दोनों समांतर है, समांतर है इसलिए क्या है कि इसके सामने कोई रुकावट पैदा नहीं होती और ये सीधा क्या है कि इधर निकल जाता है। और आगे हरियाणा में थोड़ी रुकावट होती है, हिमाचल में पहाड़ी एरिया है तो हिमाचल में बरसात होती है, ठीक है। तो ये कोई रुकावट नहीं है इसलिए सीधा निकल जाता है, कम वर्षा करता है। तो ये तो कारण है, क्या है कारण है, क्योंकि सीधा निकल जाता है। दूसरा है बंगाल की खाड़ी के मानसून के समांतर अरावली का होना। अब अरावली कैसे है? अरावली वाला ये भाग है और ये जो अरावली है, बंगाल की खाड़ी का मानसून इधर से आता है, अरावली यहां है, तो अरावली इसके समांतर नहीं है, समांतर होती तो ऐसे होती, समांतर नहीं है, ये क्या है इसके सामने है, आगे आती है, क्या आती है आगे आती है। तो समांतर होना अरावली का किसके, बंगाल की खाड़ी के मानसून के, ये सही नहीं है, समांतर नहीं है। बंगाल की खाड़ी के मानसून के सामने अरावली का होना, ये सामने अरावली का है, ये भी एक कारण है। कारण कि अरावली पर्वत श्रृंखला ऊंची है, जैसे ही ये आता है इधर पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में तो बंगाल की खाड़ी का मानसून अच्छी वर्षा करता है, पर ये अरावली को क्रॉस नहीं कर पाता, पहाड़ियों को क्रॉस नहीं कर पाता। तो ये उत्तर पश्चिमी राजस्थान का पूछ रहे हैं, बता रहे हैं, हम बात कर रहे हैं, तो ये फिर सूखा रह जाता है। यानी बंगाल की खाड़ी का मानसून वैसे नहीं पहुंच पाता, अरब सागर का समांतर बिना रुकावट होने के कारण, समांतर होने के कारण अरावली रुकावट न होने के कारण क्या है, ये सीधा निकल जाता है, ये वर्षा वैसे नहीं करता, इसलिए इस एरिया में कम वर्षा होती है, वर्षा होती है। तो ये भी कारण है, ये भी कारण है, ये कारण नहीं है। तो कारण कौन सा नहीं है ये हमें बताना था। तो इसका उत्तर क्या रहेगा? इसका उत्तर है वो हमारे रहेगा, वो दो नंबर रहेगा। हाँ जी, क्लियर हो गया सभी के। इसके बाद में नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन क्या है? पश्चिमी विक्षोभ। पश्चिमी विक्षोभ राजस्थान में सबसे पहले किस जिले में प्रवेश करते हैं? प्रवेश करता है, करते नहीं, करता है, है ना। किस जिले में प्रवेश करता है? रूस, सॉरी, सिरोही, झालावाड़, गंगानगर और जैसलमेर। यहां अपने को ध्यान रखना है कि राजस्थान वाला जो भाग है, इस राजस्थान वाले भाग में ये उत्तरी पश्चिमी, यहां गंगानगर है, यहां हनुमानगढ़ है, यहां जैसलमेर है, और किसकी बात की है, यहां सिरोही है, और किसकी बात की है हमने, झालावाड़ की, यहां झालावाड़ है। ठीक है, अब क्या कि पश्चिमी विक्षोभ इस तरह से आते हैं, इधर से आता है और इधर से आता है तो सबसे पहले कहां प्रवेश करता है, वो राज, राजस्थान के गंगानगर जिले में करता है। सबसे पहले प्रवेश कहां कर रहा है, सबसे पहले गंगानगर में करता है, जबकि ये सर्वाधिक प्रभाव है इसका, पश्चिमी विक्षोभ का जो सर्वाधिक प्रभाव रहता है, पश्चिमी विक्षोभ का सर्वाधिक जो प्रभाव है ये जयपुर में है। सबसे पहले तो ये किस में करता है, गंगानगर में प्रवेश करता है, जबकि सर्वाधिक प्रभाव इसका कहां रहता है, सर्वाधिक प्रभाव इसका जयपुर रहता है। ये अपने को ध्यान रखना है, इस पे गौर भी हमें करना है अच्छे से। सिरोही है, इसमें अरब सागर का मानसून सबसे पहले प्रवेश करता है। अरब सागर का मानसून है ये सबसे पहले, सबसे पहले प्रवेश करता है। राजस्थान में सबसे पहले प्रवेश करने वाला मानसून ही कौन सा है, अरब सागर का मानसून है, जो क्या है 16 जून से लेकर 20 जून के मध्य राजस्थान में औसतन प्रवेश करता है और सबसे पहले सिरोही में करता है। सबसे पहला मानसून ही राजस्थान में प्रवेश करने वाला कौन सा है, अरब सागर का मानसून है। झालावाड़ है, यहां बंगाल की खाड़ी का मानसून सबसे पहले प्रवेश करता है। बंगाल की खाड़ी का मानसून सबसे पहले प्रवेश करता है, सबसे पहले प्रवेश करता है बंगाल की खाड़ी का मानसून कहां पे, झालावाड़ में। और दूसरा अपने को ध्यान रखना है, ये सर्वाधिक वर्षा वाला जिला है, यहां औसतन क्या है 100 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है, सर्वाधिक वर्षा वाला जिला है ये झालावाड़ है, ये ध्यान रखेंगे। इसके बाद में जैसलमेर, जैसलमेर है ये न्यूनतम वर्षा वाला जिला है, न्यूनतम वर्षा वाला जिला राजस्थान में कौन सा है, जैसलमेर है। और ध्यान रखेंगे कि सर्वाधिक दैनिक तापांतर है ये भी जैसलमेर में मिलता है दैनिक, और जबकि सर्वाधिक वार्षिक तापांतर है ये हमें चूरू में देखने को मिलता है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला, राजस्थान में सर्वाधिक तूफान किस जिले में आते हैं? झालावाड़, गंगानगर, ए व बी दोनों, ए व बी दोनों नहीं। फटाफट से उत्तर देंगे साथी लोग। क्या है कि हमारा क्वेश्चन क्या है, फटाफट से उत्तर दे देंगे।
हाँ जी, उत्तर अलग अलग आ रहे हैं सभी साथियों के, सभी साथियों के उत्तर है वो क्या आ रहे हैं, अलग अलग आ रहे हैं कि राजस्थान में सर्वाधिक तूफान किस जिले में आते हैं? झालावाड़ में आते हैं, गंगानगर में आते हैं, ए व बी दोनों में आते हैं, दोनों में नहीं आते। तो यहां क्या है कि इसका उत्तर हमारा क्या रहेगा, झालावाड़ रहेगा। अपने को ध्यान रखना है कि झालावाड़ में सर्वाधिक तूफान आते हैं जबकि न्यूनतम आंधियां आती है। सर्वाधिक तूफान तो आते हैं पर आंधियां सबसे कम कहाँ आती है? न्यूनतम आंधियां आती हैं वर्ष में तीन दिन, औसतन क्या है, वर्ष में तीन दिन आती है। जो गंगानगर है, गंगानगर झालावाड़ का उल्टा है। जैसे झालावाड़ में क्या है, सर्वाधिक तूफान आते हैं, तो गंगानगर में क्या है, न्यूनतम तूफान आते हैं। गंगानगर में न्यूनतम तूफान है ये आते हैं। और जैसे झालावाड़ में न्यूनतम आंधियां आती हैं, गंगानगर में सर्वाधिक आंधियां आती है। ये एक दूसरे के उल्टे हैं, आपको ये ध्यान रख लेना है। जैसे झालावाड़ में साल में औसतन तीन दिन आंधियां आती है, वैसे ही गंगानगर में औसतन कितने दिन आती हैं, वह साल में सत्ताईस दिन है वो आंधियां आती है। आंधियां राजस्थान में सबसे अधिक कहाँ आती है? ये सबसे अधिक आती हैं वो हमारे कहाँ आ रही है साथियों, ये जो आ रही हैं वो गंगानगर में सर्वाधिक आ रही है। ठीक है, तो ये देखिए, ये हमारे क्या है, जलवायु से संबंधित क्वेश्चन थे। कल हम बात करेंगे राजस्थान की मिट्टियों पर। किस पे बात करेंगे? राजस्थान की मिट्टियों पर बात करेंगे। तो कल आप राजस्थान की मिट्टियां टॉपिक पढ़ के आइएगा। आज इतना ही साथियों, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।